Live In Relationship के बारे में आपका क्या कहना है? ये तो वेस्टर्न एरिया का है, आजकल की यंग यंगस्टर्स इस राह पर जा रहे हैं, अपने फैमिली को छोड़ देते हैं। गुरुजी कुछ कहें इसके बारे में। Live In Relationship, इसको मैं बोलता हूं animal relationship. This is according to me animal animal relationship, क्योंकि ये पशुता है, विशुद्ध पशुता है। एक चीज यहां रिलेशनशिप एक शब्द आया रिलेशनशिप, जिसको आ, हिंदी अगर दर्शन में बात करूं तो रिश्तेदारी कहते हैं, और रिश्तेदारी ब्लड से संबंधित हमारे यहाँ हमारे यहाँ पर ब्लड से संबंधित या संबंधित से संबंधित किसी संबंधी को रिलेटिव कहते हैं, रिश्तेदार कहते हैं। तो भारतीय संस्कृति में संस्कृति में तो ये शब्द कहीं से भी सूट नहीं करता और ना ये ये विधा सूट करती, क्योंकि एक बात समझ लीजिएगा, आप जिम्मेदारियों से जितना भी भागना चाहें भाग लें, आप उन्हें समाप्त नहीं कर सकते। जब व्यक्ति उन्मुक्त होकर अपने जीवन को जीने के बारे में सोचता है और वो समाज की परवाह नहीं करता, तो ये तय मान के चलिएगा कि उसका समाज के प्रति जो दायित्व है, जिस समाज में वो रह रहा है उसका निर्वाह नहीं कर रहा, तो उसको जिम्मेदार नहीं माना जाता, वो फिर किसी काम का नहीं है। समाज लोगों से बनता है, समाज नीति से बनता है, समाज धर्म से बनता है, समाज सिस्टम से बनता है, समाज शिक्षा से बनता है। आज आज देखिए, मैंने एक व्यक्ति का इंटरव्यू सुना था जब Live In Relationship को हमारी कोर्ट ने वैध करार दे दिया था, तो एक एक मैंने इंटरव्यू सुना था इस टाइप के व्यक्ति का, तथाकथित जानवर ही कहूँगा मैं। तो उन्होंने कहा, एक अलग सी लैंग्वेज टोन थी उनकी, और उनका जो कहने का इंग्लिश में बोल रहे थे वो इंग्लिश अच्छी थी उनकी, तो उन्होंने जो बोला उसका हिंदी अनुवाद सिर्फ इतना था कि हम शादी विवाह और ये सब रस्म रिवाज में बिलीव नहीं करते, हमारा दिल करता है हम उसके साथ रहेंगे। ऐसे ही तो पशु करते हैं, पशुओं के पास कौन से विवाह और संस्कार है। दुनिया के पास पूरी ज़िंदगी में अगर देखा जाए सब तरफ तो सिर्फ भारतीय संस्कृति ऐसी है जहाँ सोलह संस्कार हैं।
तो उसने साफ बोल दिया कि हम संस्कारों में बिलीव नहीं करते। तो जिसके जीवन में संस्कार ही नहीं है उसको हम क्या कहेंगे? और संस्कार ही चरित्र बनाता है। जब संस्कार नहीं है तो चरित्र नहीं है, और चरित्र नहीं है तो चरित्रहीनता हो गई। आप अपनी स्थिति में, अपनी नजर में कहीं भी किसी के साथ भी कैसे भी रह सकते हैं, आपको कोई छूट है, आप कर सकते हैं, लेकिन बट नेचुरल बात समझ लीजिए कि ये गलत है, ये सौ फीसदी गलत है। और मैं इस तरह की ये जो पद्धति है इसका घोर विरोधी हूं, मैं घोर विरोधी हूं। देखिए, मैं आपसे सारी बातें करूंगा, मैं आपसे हर बात करूंगा, हर स्थिति की बात करूंगा। दो चीजों में मैं किसी के भी साथ में नहीं हूं। एक, अंतरजातीय विवाह के पक्ष में मैं नहीं हूं, अंतरजातीय विवाह के पक्ष में नहीं हूं। और एक इस तरह का जो आपने बताया इस सब चीजों के बारे में, उसका कारण मैं आपको बताता हूं। हो सकता है कुछ लोग मुझे तकियानुसी कहें, ऑर्थोडॉक्स कहें, मुझे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं समझ चुका हूं, उन्हें समझने में भी समय लगेगा। अंतरजातीय विवाह से मतलब है कि हमारी, हमारा विवाह, हमारी जाति, हमारे कस्टम। अब आप कहेंगे क्या मैं जातिवाद की बात कर रहा हूं? बिल्कुल कर रहा हूं। यहां करनी पड़ेगी, यहां करनी पड़ेगी। इसलिए करनी पड़ेगी क्योंकि जिन गुणसूत्रों को आप सैकड़ों हजारों सालों से वहन करते आ रहे हैं, अगर उन गुणसूत्र को आप बचाएंगे नहीं तो उन गुणसूत्रों का जो समाज को, देश को, राष्ट्र को लाभ होना है वो नहीं हो पाएगा, क्योंकि वो आगे जाके दो से तीन पीढ़ियों में मिक्सअप होके वो ओरिजिनल चीज खत्म हो जाएगी, वो ओरिजिन, ओरिजिनल नस्ल खत्म हो जाएगी। बहुत बारीक है साहब, समझने में समय लगेगा। जब मैं युवा था तब मेरे विचार अलग थे। युवा मीन्स वो जो होता है अठारह उन्नीस बीस इक्कीस, ओ ठीक है, इनके भी दोस्त हैं, इनके भी दोस्त हैं, अच्छा ये विवाह कर लेंगे, अच्छा ये लव मैरिज करेंगे, ठीक है, इट वॉज। लेकिन जब जैसे जैसे ज्ञान हुआ तो समझ में आता है कि नहीं, ये सब बकवास है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि जो लोग करते हैं वो गलत हैं, वो उनकी नज़र में बिल्कुल सही हैं, क्योंकि वो आपस में एक दूसरे को समझ रहे हैं और विवाह कर रहे हैं। मैं उनका विरोध, मैं तो एक पर्टिकुलर की बात कर रहा हूं। पर्टिकुलर मीन्स विवाह अंतरजातीय। क्यों? क्योंकि आपके जो पूर्वजों ने आपको जीन्स दिए हैं, आपके पूर्वजों ने इतनी मेहनत की वो जीन्स को संभाल के रखा, आपके पूर्वजों ने इतनी मेहनत करके जिस जीन्स को संभाल के रखा, आज वो जीन्स अगर चेंज हो जाएगी तो उन बेचारों की पूरी मेहनत बेकार और उस जीन्स से समाज को जो मिलना है वो बेकार। अब आप समझिए, आप अब समझते जाइए, मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं। आज आप लोग आलू खाते हैं, नई जनरेशन जो है जिनकी उम्र 20, 21, 22, 25 है शायद वो ना समझ पाएंगे, लेकिन जो थर्टी फाइव, फोर्टी हैं वो लोग समझ पाएंगे मेरी बात को। आज आप जो आलू खाते हैं, जब आपके यहाँ आलू बनता है तो हो सकता है किचन में भी पता ना पड़े कि आलू बन रहा है, लेकिन आज से 35-40 साल पहले जब आलू का वो जीन्स हमारे पास था, वो नस्ल थी, जब आलू बनता था तो पड़ोसी को भी पता पड़ता था कि इनके यहाँ आलू की सब्जी बन रही है। Try to understand my point. जब हमारे यहाँ चावल बनता था, एक से एक अच्छे प्रकार के चावल आते थे, तब चावल की इतनी वैरायटी नहीं थी। आज भारत में करीब करीब कुछ नहीं तो 3-4 हजार किस्म के चावल हो गए होंगे। लेकिन जब वो चावल बनता था ना चावल, तो साहब चावल बोलता था पड़ोसी के यहाँ कि आज तुम्हारे यहाँ चावल बन रहा है। उसकी स्मेल, उसकी गंध, उसकी सुगंध इतनी दूर तक जाती थी। दालें बनती थी तो दालों की सुगंध जाती थी कि नहीं उनके यहाँ ये दाल बन रही है। ठीक है, कहाँ गई वो स्मेल, कहाँ गई वो गंध? क्योंकि सारी चीजों को संकर कर दिया गया, मिला दिया गया। और एक नई चीज बनाने के चक्कर में जो मूल था वो मूल खत्म हो गया। हम जब छोटे थे तो गर्मियों में तरबूज आता था, वाटरमेलन बोलते हैं आप, तरबूज। तो एक तरबूज ग्रीन कलर का तरबूज होता था, वो 20 किलो का भी होता था, वो 25 किलो का भी होता था। इतना होता था कि पूरा परिवार 2-4 बार खा ले, इतना बड़ा तरबूज आता था। मुझे ध्यान है जब मैं छोटा था मम्मी के साथ मंडी जाता था तो साइकिल के पीछे कैरियर में दबाने में उसको ताकत लगती थी, फिर उसको रस्सी से बांधते थे, इतना बड़ा तरबूज लेकर आते थे। फ्रिज नहीं था उस समय तो कूलर के नीचे रख देते थे तो वो ठंडा होता था। कहने का मेरा तात्पर्य है वो बीज कहाँ गया? क्या तरबूज था वो? क्या उस, क्या, क्या उसका आनंद था? कहाँ गया? अब वो स्ट्रिप वाले, स्ट्रिप वाले बाहर के आने लगे। हमारा जो मूल बीज था वो तरबूज खत्म हो गया, वो नस्ल ही खत्म हो गई, वो नस्ल ही खत्म हो गई। और ऐसे बहुत सारी, मैं उदाहरण आपको इन चीजों से इसलिए दे रहा हूं क्योंकि आज जो आप तरबूज खा रहे हैं, जिन्होंने वो तरबूज नहीं खाया तो वो उनके लिए तरबूज अच्छा होगा, लेकिन जिसने वो तरबूज खाया वो जानता है वो खरबूज, वो बट्टियां आती थी, आज वो आता है वो एक रफ टाइप का दिखाई देता है, उसकी शक्ल से ही नहीं पता पड़ता वो क्या है। और पहले जो बट्टी स्ट्रिप वाली पट्टियां बट्टियां आती थी, छोटी बोलते थे उनको, वो खाते थे, छोटी सी फांक खोलते से ही खुशबू फैलती थी उसकी, हाँ भाई खरबूज खा रहे हैं। मेरा जो कहने का तात्पर्य है कि आप किसी चीज की जो ओरिजिनल नस्ल है अगर आप उससे छेड़छाड़ करेंगे तो जो नई चीज बनेगी उसकी क्वालिटी गिरी हुई होगी, शक्ल अच्छी हो सकती है।
शक्ल में कोई बुराई नहीं है, शक्ल अच्छी हो सकती है, काम करने की चीज़ें अच्छी हो सकती हैं, लेकिन जो ओरिजिनल गुणों की बात कर रहा हूँ वो अलग होगी। हम दक्षिण भारत के, दक्षिण भारत के एक व्यक्ति की विवाह उत्तर भारत की जब लड़की से करेंगे तो उनको एक दूसरे को समझने समझने में सालों लग जाएंगे, क्योंकि दोनों की चीजें, कल्चर, बातचीत, खान पान सब अलग है। तो उनसे जो संतान उत्पन्न होगी वो तीसरे किस्म की होगी। ये दो किस्म के तो यही हो गए, वो तीसरे किस्म का होगा। समझिएगा बात को। तो हर चीज को समझना बहुत जरूरी है। ऐसे ही हमारे ऋषि मुनियों ने चीजों को डिजाइन नहीं किया था, उसके पीछे सिद्धांत थे, विज्ञान था। तो ये जो रिलेवन लिव रिलेशन है, तो ये तो जानवरों की रिलेशनशिप है। और ये लोग कौन से लोग बहुत लंबे समय तक रहते हैं, आज यहाँ कल वहां कल वहां कल वहां, इनका क्या है? और इनको किसी एक दूसरे से कोई बैर भी नहीं है, जब तक चल रही है तब तक चल रही है, जब तक जन नहीं चलेगी उस दिन तू नहीं तू और सही, और यही चल रहा है। मैं तो मैं तो इसके बारे में लिखा भी हूँ, बोला भी हूँ, बहुत मतलब निम्न स्तर पे जा रहा है समाज, निम्न स्तर पे जा रहा है समाज। किसी को किसी से कोई प्रॉब्लम नहीं है, जब तक चल रहा है तब तक दोनों की ट्यूनिंग एक है, उसके बाद I am sorry, फिर किसी एक नए रिलेशनशिप के साथ डेवलप हो जाएंगे। क्योंकि खाना बदोश है ना इनका, इनका यही होता है, स्टेबल नहीं है, स्थिर नहीं है, भयग्रस्त लोग हैं ये, इनके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, ये ये सिस्टम में नहीं रह सकते, इनकी कमजोरी है कि ये सिस्टम फॉलो नहीं कर सकते, और जो सिस्टम फॉलो नहीं कर सकता वो क्या फॉलो करेगा।